हेलो स्टूडेंट्स, हमारा कृतिका का नया चैप्टर शुरू होने वाला है जो कि जिसका नाम है रीढ़ की हड्डी। और ये चैप्टर वास्तविकता में हमारे समाज जो ये एक एक जो जो रीढ़ की हड्डी है वो एक एकांकी है। एकांकी का समझता है एक प्लस अंक, जिसमें एक ही अंक में सारी चीजें बता दी जाती, एकांकी कहलाती है। उसमें एक ही मैटर को लेके बातें की जाती हैं। तो ये जो रीढ़ की हड्डी है, जैसा कि इसका नाम से हमें समझ में आ रहा है कि हो सकता है कोई शरीर से रिलेटेड चीज़ों को हमें एक्सप्लेन कर, लेखक ने एक्सप्लेन किया है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है इस चैप्टर में। ये चैप्टर आधारित है समाज के ऊपर, हमारे समाज की रीढ़ की हड्डी, जो हमारा समाज का बैकबोन है, जो हमारा समाज है, जो मुख्य आधार बिंदु जिसको हमने रीढ़ की हड्डी बोला है, क्योंकि हमारे शरीर में अगर रीढ़ की हड्डी के काम को, अगर रीढ़ की हड्डी के वो काम को देखते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण वर्क रीढ़ की हड्डी के द्वारा ही पूरे शरीर को बैलेंस रखना, इसी का काम होता है। और यही है हमारे समाज के ऊपर जब इस बात को अप्लाई करते हैं कि हमारे समाज का आधारभूत रीढ़ हमारे सिद्धांत होते हैं। कौन-कौन से सिद्धांतों को हमें जीवन में महत्वता देनी है, क्या है, ये हमारे समाज के आधारभूत सिद्धांत होते हैं, जिस पे हमारा समाज उन सिद्धांतों पर जो समाज होता है वो उस पर अपनी आ, मतलब चलता है। लेकिन जो इस चैप्टर में जो इसी रीढ़ की हड्डी मतलब समाज का जो आधारभूत जो ढांचा है वो हिला हुआ नजर आ रहा है। इसीलिए इसमें एक ये जो एकांकी है ये एक व्यंग्यात्मक तरीके से हमारे समाज पर एक तीखा और प्रहार करती है, क्योंकि हमारे समाज का जो आधारभूत ढांचा है वो हिला हुआ है, उसका बैकबोन है, उसका आधार है वो हिला हुआ है। सिद्धांतों की कहीं ना कहीं कमी है। शिक्षित व्यक्तियों का मतलब जो कहते हैं ना कि अशिक्षा ज़्यादा है, इस तरीके से हम कह दें तो बेहतर है, अशिक्षा ज़्यादा है, इसलिए समाज में कई टाइप की कुरीतियां हैं। और ये जो कुरीतियां हैं हमारे समाज में, हमारे समाज को एक क्या कहें दीमक की तरह खोखला कर रही है। हमारे समाज की जो आ, आ, मजबूती है उसमें लग कर उसको खोखला बना रही हैं, उसको खा रही हैं। लेकिन दुखद बात यह है कि हमारा ध्यान इन पर नहीं जाता है। हम क्या कहते हैं, ये परंपरागत है, परंपरागत है। हमारा विवेक, स्वविवेक हमें नहीं लगता, हमें कह सकते हैं कि हमारा स्वविवेक वहाँ जागृत होता नहीं दिखाता। हमें नहीं लगता कि हम इस दुनिया में इंसान हैं, क्योंकि इंसान अरस्तु के कथनानुसार कैसा होता है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। पर हम कैसे समाज के प्राणी हैं कि उस समाज में रहने वाली कुरीतियों को हम स्थान देते हैं। इसीलिए इस इन्हें स्थान ना मिले, ये व्यंग हम पे लिखा गया। और ये व्यंग ना केवल हम सब पे ये व्यंग है, इसलिए हमें इस तरीके से इसको देखना है कि देखना नहीं, हमें इसे समझने की कोशिश करना है। हमें समझना है इस बात को कि क्योंकि हम जीवन में हम अपने आप को कहते हैं कि मानव जो मानव एक विकास करता है, उसका विकास होता है, उसकी बुद्धि का विकास, उसका मतलब हर तरीके मॉडर्नाइजेशन, उसका बुद्धि की मॉडर्नाइजेशन होता है, उसका रहन सहन का मॉडर्नाइजेशन होता है, हर तरीके से वो स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता है, करेक्ट। लेकिन दुख की बात यह है कि हम किसे मॉडर्नाइजेशन कहते हैं, हमारा समाज चल नहीं रहा है, विकास नहीं कर रहा है, घिसट रहा है और नाम देते हैं परंपराओं का। नहीं, ऐसा, ऐसी कुछ भी चीज़ें नहीं हैं। कुछ चीज़ें जो कुरीतियाँ होती हैं हमें उन्हें बदलना होता है। तो आज ये जो टॉपिक है हमारा इसी बात को रिलेटेड है। ये एक सामाजिक, एक समाज को लेकर एक एकांकी लिखी गई है जिसका मुख्य उद्देश्य समाज पर उपस्थित कुरीतियों पर व्यंग करना है। अब बात आती है कि कुरीतियां क्या थी, तो इस जो एकांकी के माध्यम से हमें वो कुरीतियां बताई गई हैं कि हमारे समाज में एक बहुत बड़ी कुरीति है जिस पर हम आपका ध्यान आकर्षित कराएंगे, वो है लड़का और लड़की में हमारा समाज बहुत बड़ा भेद करता है, बहुत बड़ा भेद दिखाई देता है, बहुत बड़ा डिफरेंस, कभी ना पाटने वाला डिफरेंस जो कभी शायद हम लोग नहीं पाट पा रहे हैं, हम किसी ना किसी रूप में उसे हम स्वीकार कर लेते हैं। और एक उसका नतीजा है कि हमारे समाज में किसी को स्थान कम है और किसी को स्थान बहुत ज़्यादा है। अब आपको जिज्ञासा होगी कि किसका स्थान कम है और किसका स्थान ज़्यादा है, तो ये एकांकी इसी बात को एक्सप्लेन करती है, क्योंकि जानते तो हम सब हैं, लेकिन आज हम जो इस एकांकी के माध्यम से जानेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। थोड़ा सा हम इसकी हिंट भी देते हैं। हमारे समाज में हमने बताया है कि लड़का लड़की में बहुत बड़ा भेद है। जगदीश चंद्र माथुर ने इसी भेद को एक्सप्लेन करते हुए हम सभी समाजवासी या सब समाज में रहने वाले व्यक्तियों पर एक तीखा प्रहार किया है। और ये हमारे जो दकियानूसी विचार हैं, जो समाज में रहकर जिन्हें हम पनपा रहे हैं, उसे बिल्कुल जड़ से ख़त्म करने का आग्रह हमसे किया हुआ है। इसलिए हमें इस बात को समझना है, ठीक है। तो जो नेक्स्ट वीडियो आएगा बेटा, हम इसे अपने चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। God bless you dear children, God bless.